सिरसागंज पुलिस ने मुठभेड़ में किया दस हजार का इनामिया अभियुक्त गिरफ्तार। अमर कोल्ड स्टोरेज के पीछे काफी देर तक चली मुठभेड़। सीओ सिरसागंज प्रवीण कुमार तिवारी ने दी विस्तृत जानकारी। फिरोजाबाद थाना सिरसागंज पुलिस टीम द्वारा दस हजार रुपये के इनामिया अभियुक्त को पुलिस मुठभेड़ के दौरान गिरफ्तार किया गया। अभियुक्त के दाहिने पैर में गोली लगने से घायल हो गया, जिसे उपचार को जिला अस्पताल लाया गया। बताया गया एसएसपी के निर्देशन में अपराधियों को लेकर पुलिस के चलाए जा रहे अभियान के चलते थाना सिरसागंज पुलिस टीम ने अमर कोल्ड स्टोरेज के पीछे हुई मुठभेड़ में एक बदमाश गिरफ्तार कर लिया। इस दौरान अभियुक्त के दाहिने पैर में गोली लगने से वह घायल हो गया, जिसके पास से अभियुक्त के कब्जे से एक पौनिया शून्य दो जिंदा व शून्य एक खोखा कारतूस तथा नकदी बरामद की गई। मौके पर पहुँचे क्षेत्राधिकारी सिरसागंज प्रवीण कुमार तिवारी ने जानकारी दी और अभियुक्त का नाम थाना सिरसागंज क्षेत्र गिहार कॉलोनी निवासी 24 वर्षीय आनंद उर्फ नंदू बताया गया। घायल बदमाश को तत्काल इलाज के लिए जिला अस्पताल के सरकारी ट्रॉमा सेंटर लाया गया। उन्होंने बताया शातिर अभियुक्त नंदू पर लूट व चोरी के करीब शून्य दो दर्जन से अधिक मुकदमे पंजीकृत हैं। गिरफ्तार अभियुक्त थाना मलावन जनपद एटा से भी शून्य तीन मुकदमों में वांछित था।
अवगत कराना है कि वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक महोदय फिरोजाबाद के निर्देशन में लगातार अपराधियों के विरुद्ध कार्यवाही की जा रही है।
अभियुक्त थाना नसीरपुर।
इसी के अनुक्रम में आज मुखबिर खास की सूचना पर थाना पुलिस सिरसागंज के द्वारा अहमदपुर बम्बा पर एक अपराधी की घेराबंदी की गई। उसे रोकने पर वो पुलिस पार्टी के ऊपर फायर किया। जवाबी कार्रवाई में अभियुक्त के पैर में गोली लगी है, जिसे <clears throat> Shikohabad CSC में भेजा गया है। अभियुक्त का नाम नंदू गिहार, पुत्र मोती गिहार है, जो कि दर्जन भर थानों में वांछित है तथा दस हज़ार का इनामिया भी है। अग्रिम विधिक कार्रवाई की जा रही है।